भारत के पास दुनिया के आबादी का कोल 10 रारा प्रदिशत प्रदिशत है पर अगर पानी की बात करें तो वो केवल 4 प्रदिशत ही है और इस बात को नजर अंदाज नहीं क्या जा सकता कि यह आचड़े काफी भ्यावें हैं वही पानी की सफाई की बात करें तो ये जंग भी बड़े लंबे वक्त से जारी है और जब पानी की ही सफाई की बात आती है तो गंगा और उससे जुड़े तमाम नेताओं के वादे भी याता जाते हैं पैसे आपको बता दें कि अभी तक नमामी गंगे परियोचना पर 28,790 करोड उपे खर्च हो चुके हैं और सफाई कहा तक महची है ये तो आप सभी के सामने ही है हाल ही में क्वालिटी काउंसिल ओफ इंडिया के सर्वे में गंगा नदी से जुड़े चौकाने वाले तत्थ सामने आये हैं देश के पांच राज्यों में गंगा नदी पर बने ए सर्वे किया है इसका लक्ष देश के हर एक जिले में गंगा नदी पर बने जलनिकायों की स्थिति का जायसा लेना है जिससे उनमें सुधार लाकर उन्हें और बहतर बनाया जा सके क्वालिटी काउंसिल ओफ इंडिया ने अब तक ऐसे 578 जलनिकायों का सर्वे किया है इसमे की नमामी गंगे कारिक्रम की अंतरकत हो रहा ये सर्वे सभी उत्तराखंड, बिहार, जहारखंड और बंगाल में पूरा नहीं हुआ है Social Action for Forest and Environment संस्था के संस्थापक, पर्यावर अन्विद, विक्रान, तोंगडे के अनुसार, इन जलनिकायों के सूखने का मुख्य कारण, कूरा और गंदगी के साथ साथ लोगों द्वारा किया गया अतिक्रमण है गंगा बेसिन पर बने तालाब, टैंक और जीलो समेत अन्य जलनिकायों के रखरखाओं के लिए एक अलग विभाग बनाय जाने की जरूरत है बरतमान में कई तालाब और टैंक केवल सरकार के राजस्व के रिकॉर्ड में ही दर्ज हैं गंगा पर बने इन जलनिकायों को बहतर करने के लिए लंबे अर्से से कारे कर रहे विक्रम ने बताया कि उत्तर प्रदेश में इस सर्वे से बेहत चौकाने वाली बात सामने आई है बता दें कि 2525 किलोमीटर लंबी गंगा नदी का भारत के जल संसाधन में कुल 28 फीजदी योगतान है वहें इसकी सफाई के लिए कुल 333 पर योजनाय भी स्विक्रित हैं साथ ही इन सब के बावचूत जमीनी स्तर पर गंगा नदी के हालात आपके सामने है ब्यूर रपोर्ट गोनिम्स